डुंगरपुर के दोवड़ा के मामला गाओं के बिमार से एक परिशान आकर एक वरद ने पेड़ से फासी का फंदा लगा कर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली पुलिस निम्रितक की पहचान मालवा निवासी नाना परमार के रूप में की है और दूसरी तरफ परिशनों का कहना है कि पिछले कुछ समय से नाना परमार बीमार चल रहा था और घर से अचानक कहीं चला गया था वहीं पुलिस ने शवका पोस्त मॉटम करवा कर अब परिश जुनों को सुपुर्द कर दिया है और साथ ही मामला दर्ज करके पूरी जाज परताल भी शुरू कर दी है कि दंदराज जिता नाना जी परमार निमासी मालो अखला डाविला उपसित होकर एक लिकित रिपोर्ट दी कि मेरे पिता जी नाना उमर 55 साल मांसिक रूप से दो तिन दिन से अर्स्त वस्त चल रहे थे जो रात को निकल करके नहीं सिखा के मर के लिस पर हम मोके पर कि गांवालों से जो इकिति थे उनके पुष्टाश की तो उन्होंने इस बात भी पुष्टी की था इसके कोई दूप दर्द नहीं था और मोत में कोई सब्सुबा नहीं है मांसिक रूप से अस्रस्त रहने से ही इसमें फासिक रूप